आज के डिजिटल युग में भी रेडियो लोगों के जीवन का एक अहम हिस्सा बना हुआ है। ट्रांजिस्टर की जगह अब स्मार्टफोन में भी इसे कहीं भी और कभी भी समय सुना जा सकता है। या रेडियो के स्वरूप में बदलाव के बाद यह लोकप्रियता के बने रहने को भी दर्शाता है। यही वजह है कि इस वर्ष World Radio Day की थीम रखी गई है रेडियो एंड ट्रस्ट। इस मौके पर जानो रेडियो से जुड़ी रोचक बातें। देश में रेडियो प्रसारण की शुरुआत कब हुई थी? अपने देश में वर्ष 1923 में रेडियो ब्रॉडकास्टिंग कंपनी नाम के रेडियो का आरंभ हुआ। इसके बाद दो केंद्र मुंबई और कोलकाता में बने, लेकिन 1 मार्च 1930 को यह कंपनी बंद हो गई थी। 1 अप्रैल 1930 को सरकार ने प्रसारण सुविधाओं को अपने हाथ में ले लिया और प्रायोगिक आधार पर इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज नाम से प्रसारण आरंभ किया। इसे मई 1932 में स्थायी कर दिया गया। अब 8 जून 1936 को इसे ऑल इंडिया रेडियो का नाम मिला। जब अपना देश स्वतंत्र हुआ तो ऑल इंडिया रेडियो के पास छह स्टेशन रहे, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, लखनऊ और तिरुचिरापल्ली थे। क्यों मनाया जाता है रेडियो दिवस? स्पेन रेडियो एकेडमिक ने 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाए जाने के लिए वर्ष 2010 में पहली बार प्रस्ताव रखा था। इसके बाद वर्ष 2011 में यूनेस्को के सदस्य राज्यों के द्वारा इसे दिवस घोषित किया गया। इसके बाद यूनेस्को ने पहली बार 13 फरवरी 2012 को विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाया था। दरअसल 13 फरवरी को ही 1946 में संयुक्त राष्ट्र रेडियो की शुरुआत हुई थी। रेडियो के आविष्कार में भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर जगदीश चंद्र बसु का योगदान भी अहम रहा। वे पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने रेडियो और सूक्ष्म तरंगों पर कार्य किया था। हालाँकि रेडियो के आविष्कार का श्रेय इटली के वैज्ञानिक गुलियोलमो माइक्रोनी के नाम दर्ज है। 2 जुलाई अठारह सौ छियानवे को वैज्ञानिक माइक्रोनो को रेडियो के लिए पेटेंट मिला था। इसके लिए 1909 में माइक्रोनो को फिजिक्स का नोबेल प्राइज़ मिला था। पहली बार रेडियो में विज्ञापन की शुरुआत वर्ष 1923 में हुई थी। अब अपने देश में पहली बार न्यूज़ बुलेटिन 19 जनवरी 1936 को ब्रॉडकास्ट किया गया था। अगस्त उन्नीस को ऑल इंडिया रेडियो ने पहली बार महिला न्यूज़ रीडर इशदा बानो को हायर किया था। बाद में वह उर्दू में समाचार पढ़ने वाली भारत की पहली पेशेवर महिला समाचार प्रसारक बनी थी। अब अपने देश में एफएम की शुरुआत 23 जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर को चेन्नई में हुई थी। रेडियो एक ऐसी सेवा है जिसके ज़रिए न सिर्फ रेडियो फ्रिक्वेंसी से बात की जाती है, बल्कि आपदा के समय जब संचार के माध्यम ठप हो गए थे तो प्रभावितों की मदद भी की जा सकती रही। फास्ट इंटरनेट और जनसंचार के कई सारे साधन आ जाने के बावजूद रेडियो का महत्व बना रहा है। आज भी रेडियो एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा असंख्य लोग और दुर्गम स्थानों तक संदेशों को पहुंचाया जाता रहा है। चाहे सीमा तक तैनात फौजी हो, गाँव का किसान, रेडियो सभी के जीवन का हिस्सा बना हुआ है। इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि ये दूसरे कामों जैसे ड्राइविंग करते हुए, किचन में खाना बनाते समय, खेत में काम करते आदि के साथ साथ भी सुना जा सकता है। कोरोना काल में ग्रामीण इलाकों के बच्चों को शिक्षा देने के उद्देश्य से रेडियो के माध्यम से ऑडियो क्लासेस भी हो रही है।
आया अब रेडियो के तीन फ्रिक्वेंसी मॉड्यूल। पुराने ज़माने का अनलॉक रेडियो अब लगभग डिजिटल हो चुका है। रेडियो कार्यक्रमों के तैयार करने के सभी उपकरण भी डिजिटल हो चुकी है। आज भी हम रेडियो को सुनते हैं, उनमें से ज़्यादातर एफएम रेडियो होते हैं, जिसकी फ्रिक्वेंसी अट्ठासी से 108 मेगाहर्ट्ज़ होती है। इसके अलावा मीडियल्स में 500 से 600 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी में चलता है। इस पर आकाशवाणी का प्रसारण किया जाता रहा है। तीसरा होता है शॉर्ट वेव। यह लंबी दूरी के रेडियो प्रसारण के लिए काम करती है। एफएम और मीडिया वेव सालों पुरानी तकनीक है जो कि आज भी कार्य करती।